क्या आप बता सकते हैं कि जब हम लाइट में और लाइट ऐड करते हैं तो क्या इससे DARKNESS प्रोड्यूस हो सकती है? तो चलो इसके बारे में पता लगाते हैं। हम जानते हैं कि जो लाइट है वो एक ट्रांसवर्स इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव होती है। किसी भी ट्रांसवर्स वेव के इस अपर मोस्ट पॉइंट को हम क्रस्ट कहते हैं और ये जो लोअर मोस्ट पॉइंट होता है इसे हम ट्रफ कहते हैं। किसी भी वेव में ये रेगुलर क्रस्ट और ट्रफ बनते रहते हैं। अब मान लेते हैं कि ये कोई दो लाइट वेव्स हैं जिनकी फ्रीक्वेंसी और एम्पलीट्यूड सेम है और ये दोनों वेव्स एक दूसरे के साथ अपोजिट फेज में सुपरइम्पोज होती हैं, यानी कि ऐड होती हैं। यहाँ पे अपोजिट फेज का मतलब ये है कि जब ये दोनों वेव्स आपस में सुपरइम्पोज होंगी तो किसी एक वेव का जो क्रस्ट होगा वो दूसरी वेव के ट्रफ के साथ में ऐड होगा। इसे हम डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस भी कहते हैं। अब इन दोनों वेव्स के अपोजिट फेज में होने की वजह से जैसे ही ये सुपरइम्पोज होती हैं तो इनका एम्पलीट्यूड या इंटेंसिटी एक दूसरे के साथ में कैंसिल हो जाता है और इसकी वजह से लाइट की जो रिजल्टेंट इंटेंसिटी है वो हमें जीरो मिलती है, यानी कि हमें DARKNESS मिलेगी। तो यहाँ पे सिंपली हम कह सकते हैं कि दो सेम फ्रीक्वेंसी की और सेम एम्पलीट्यूड की लाइट वेव्स जब एक दूसरे के साथ में destructive superposition करती हैं तो इससे DARKNESS क्रिएट हो सकती है। मतलब लाइट और लाइट के ऐड होने से DARKNESS प्रोड्यूस हो सकती है।